अगे पड़ो मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्यों भई क्या होगा है बंदारा गोडिया वालू की आवाज को मोधी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना है या नई बनाना है चार सो पार करनी है या नहीं करनी है तो ऐसी आवाद नहीं चलेगी दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी बिचिये और प्रचन वाद से बोलिये बारत मता की बारत मता की मंच पर उपस्तित महराश्ट के लोगप्रियनेता उपमुक्यमंत्री और भारतिय जन्ता पार्टी के केंड्रिय कमिटी के सदस्य स्रिमान देवेंद्र फडनवी जी मेरे मित्र और राजसभा के सांसद यही के धरति पूत्र भाई प्रफूल पटेल जी भाजपा के प्रभारी डॉक्टर दिने सर्मा जी और आज जिनका जन्मदिन भी है और जिनको जिताने के लिए मैं यहां आया हूँ ऐसे हमारे लोगप्रिय प्रत्यासी आगया हो भाई सुनिल सुनिल मेंडे जी के लिए जोड़दार ताली बजाईए जरा और आज बंडारा गोंडिया की सभा में आये हुए प्यारे भाईओ बैनों माताओ और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रो आप सभी को नमस्कार मित्रो आज बाबा साहिब अमबेड करकी जन्म जायंती है इसी महराष्ट की पावन भूमी पर जहां वीर्चत्रपती ने जन्म लिया इसी भूमी पर जन्मे बाबा साहिब ने इस देश को समविदान को बना कर सब को समेटने का काम किया बाबा साहिब ने ही इस देश को पूरी संसार में सबसे ज्यादा समावे सी नियाई प्रिय और सब के साथ समान वहवार करने वाला समविदान देने का काम बाबा साहिब आमबेड करने किया है मैं वो बाबा साहिब आमबेड करके चरणों में प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाद करना चाहता हूँ मैं आज यहां आया हूँ बंडारा आया हूँ और बाबा साहिब का जन्मदिन है बोले बगर रह नहीं सकता एक कॉंग्रेस पार्टी आज बाबा साहब का नाम लेकर बोट मांगने के लिए गर गर घुंती है 1954 के उपचुना में बाबा साहब के खिलाब मोर्चा लगाने का काम यही कॉंग्रेस पार्टी ने किया चाहे 1952 हो चाहे 54 हो 80 चोटी का जोड लगाकर बाबा साहब को हराने का काम किया मत्नाताओ को उस जमाने में एक रुपिया और नमक की पूडिया देकर गलत तरिकों से बाबा साहब को हराने का काम यही कॉंग्रेस ने किया और यही कॉंग्रेस थी जिसने पाँद दसक तक सासन करने के बाद भी बाबा साब को भारत रतन नहीं दिया और बाबा साब का हमेशा आप मान करने का काम किया भारतिय जनता पार्टी ने बाबा साब से जुड़े हुए पाँचो तीर्थिस्तानों को संद्मानित करकर बाबा साब को युगो युगो तक अमर करने का काम भारतिय जनता पार्टी ने किया और एक कॉंग्रेस पार्टी बाबा साब नहीं रहे बाद में भी जूट बोलकर उनके स्पिरिट को जमीन के नीचे तक डालने का काम करती है ये जूब फेलाते हैं कि भारतिय जनता पार्टी को 400 सिटे मिली तो भारतिय जनता पार्टी आरक्षन समाप्त कर देगी राहुल बाबा हमारे पास दो टम से पूर्ण बहुमत है हमारे बहुमत का उप्योग हमने कभी भी आरक्षन को हटाने के लिए नहीं किया हमने बहुमत का उप्योग दारा 370 को हटाने के लिए जरूर किया हमने बहुमत का उप्योग हमने बहुमत का उप्योग त्रिपल तलाक को समाप्त करने के लिए जरूर राहुल बाबा लोगों को गलत फेमी मत फेलाओ आज मैं बंडारा गोंदिया वालों को के कर जाता हूँ जब तक भारतिय जनता पार्टी रादनिती में है ना हम आरक्षन को हटाएंगे ना हटाने देंगे ये भारतिय जनता पार्टी के नेता नरेंडर मोधी की गैरेंटी है भाई और बेनो ये चुनाव है उसमें आप मेंडे जी के सामने जो कमल का निशान है उस पर बटन दबाएंगे तो वोट तो आप मेंडेशी को देंगे मगर मोधी जी तीसरी बार प्रदान मंत्री बन जाएंगे बंडारा गोंडिया में दिया हुआ आपका वोट सीधा नरेंद्र मोधी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने के काम आएगा भाई और बेनो एक दस साल के अंदर मोधी जी ने जितने भी हमारे वादे थे इस सारे वादों को पूरा करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है मुझे बताओ भाई और बेनो एक कस्मीर जो है हमारा है या नहीं है जिरा जोर से बोलो है या नहीं है एक खरगे साब केते है राजस्तान और महराष्ट वालों को कस्मीर से क्या लेना देना एक खरगे जी आपको मालूम नहीं है बंडारा गोंडिया का एक एक विवा कस्मीर के लिए अपनी जान दे सकता है बाई और बेनो मुझे बताओ दारह तिन्सो सतर समाप्त करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी कस्मीर में तिरंगा फैरना चाहिए या नहीं फैरना चाहिए सतर सतर साल से एक कॉंग्रेस पार्टी धारा 370 को अनोरस बच्चे की तरह घोदी में खिलाती थी आपने मोदी जी को दूसरी बार पूर्ण बहुमत दिया 5 अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को समाप कर दिया भाई और बैनो 17 तारिक को राम नवमी है मुझे बताओ मुझे आप सभी लोग बताओ अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जरा जोड से बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था सालों तक एक कॉंग्रेस पार्टी राम मंदिर के मुझे को अटकाती रही लटकाती रही भटकाती रही नहीं बनने दिया मोदी जी ने एक पांच साल में ही कौट का फैसला भी लाया भूमी पुजन भी किया और बाइस जन्वरी को प्राण प्रतिष्टा भी कर दी और इस सत्रा तारीक को इस सत्रा तारीक को पांच सो साल के बाद रामलला अपना बर्थडे अपने भव्य मंदीर में बिने बतावाएंगे भाईयों मोदी जी ने नकेवल राम मंदिर बनाया बाबा विश्वनात का कॉरिडॉर बनाया कासी विश्वनात का पुनरोधार किया बद्रीनात केदानात का नूतन नगरी बनाया सोमनात का मंदिर सोने का बन रहा है और गुजरात में पावा गड़ पर सक्ति पीट खो चार सो साल के बाद पुनस्था पिद करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया भाई और बैनो, मोदी जी ने हमारे सभी सांस्कृतिक मानविंडों को पुनर जिवीत करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है नरेंद्र मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है, देश को समरूद किया है दस साल तक कॉंग्रेस की सरकार थी सोनिया मनमोहन की सरकार थी आए दिन पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया आते थे बम धमा के करते थे और चले जाते थे कोई पूछने वाला नहीं था मोदी जी आये पुलवा मामो रूरी में हमला किया मगर ये पाकिस्तानी आतंकवादी भूल गए एक कॉंग्रेस की सरकार नहीं है भाजपा सरकार है और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी है भाई और बेनों दस ही दिन में सर्जिकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुशकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी थी हमारे विदर्ब को यहां पर भी नकसलवाद छू गया था आग दस साल के अंदर महराश्ट औरिसा हैद्राबाद तेलंगाना बिहार जारकन इतने राज्यों से नकसलवाद को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और मैं आपको कहने आया हूँ भाई और बैनो एक मोदी गैरेंटी है मोदी जी को तीसरी बार प्रदानमंत्री बना दो तीन साल में 36 गर से भी नकसलवाद को समाप्त करने का काम यह भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेंगे अभी अभी राहूल बाबा गोसना पत्र गोसीत करकर कहते थे हम गरीबों को गरीबी से बाहर निकालेंगे अब यह राहूल बाबा का कैसे भरोसा करो गई वो तो कभी पढ़ते हैं नहीं पूरानी बात्यों की जानकारी लेते हैं नहीं उनको मालूम नहीं है इस बार के संकल पत्र में आपने जो वादा किया है वो आपकी दादी करकर गई है इंदी राजी ने कहा था हम गरीबी अटाएंगे इंदी राजी गई राजीव जी गए सोन्या जी भी गई और राहूल बाबा है अब तक गरीबी नहीं अटी मगर नरेंद्र मोदी जी ने दस साल में घरीबों के लिए धेर सारे काम किये हैं देश के 25 करोड लोगों को गरीबी रेखा के बहार निकालने का काम हमारे माननिय पंत प्रदान नरेंद्र मोदी जी ने किया है असी करोड लोगों को मुप्त राशन प्रती महा प्रती व्यक्ती पांच किलो राशन देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और तीसरी बार प्रदान मंत्री बना दो अगले पांच साल तक और राशन मिलने वाला है आज मोदी जी ने घोशना कर दी है 12 करोड से ज्यादा गरों में सोचाले सत्तर साल के बाद बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है चार करोड लोगों को गरीबों को घर देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और आज ही घोशना किया है कि तीन करोड और गरीबों को गर देने का काम ये नरेंद्र मूदी जी करेंगे दस करोड से ज्यादा लोगों को उजवला का गैस का सिलिंडर दिया है और अब माता हो बैनो खुशिया मनाना नल से जल आता है इसी तरह पाइप से गैस आपके घर में पहुचाने का काम अगले पांच साल में होने वाला है और 14 करोड गरीबों को नल से जल देने का काम नरेंद्र मोदी जीने का है भाई और बैनो राहूल बाबा किसानों की बात करते हैं मैं आज उनको पूछने आया हूँ 2013-14 में किसान कल्यान कुशी भाग का बजेट कितना था सिर्फ 22,000 करोड राहूल गांदी जवाब दे इस बात का आपने सिर्फ 22,000 करोड का बजेट रखा था 2022-23 में नरेंद्र मोदी जी ने इसको एक लाग पचीस जार करोड तक पहुचाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने के भाई और बैनो अभी अभी देवेंद्र जी ने धान पर बोनस दिया है मगर मैं धान का अंकड़ा भी बताने आया हूँ एक बंडारा गोंदिया धान का क्षेत्र है चीहत्तर लाग लाभारतियों को सिर्प देश बर में ध्यान खरीदते थे अब एक करोड बाईस लाग किसानों का धान खरीदने का काम एक भारतिये जनता पार्टी की सरकार करती और धान का 475 लाग मेटरिक टन खरीदी होता था उसको दो गुना करकर 830 लाग मेटरिक टन तक पहुचाने का काम एक भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने किया है और भाईयों और बेनों हमने इस देश के इस महतपुण हिस्से के लिए समरुद्धी मार्ग जो पहले नागपूर तक था उसको गौंधिया तक एक्स्टेंड करने का काम एक भारतिये जनता पार्टी ने किया है दोनों जिलों में पक्की सडक बनाने का काम किया एक लाग घर इस खेत्र के अंदर बनाए साथ लाग आयू समान भारत के कार्ड निकाले सोब बस्तरों की बिस्तरों की क्षमता वाला नया अस्पताल बनाया दो लाग दस अजार माताओं को उज्वला का गैस का कनेक्शन दिया और दो लाग चालीस अजार लोगों को घर में जर्नल से जल पहुँचाने का काम नरेंदर मोधी जीने किया है और आज यहाँ पर मैं आया हूँ तब सरत पवार जी को भी पुछना चाता हूँ सोनिया मनमोन की सरकार का अफिस्सा थे आपने महराश को दस साल में क्या दिया था गौंदिया वालों मेरी बात ध्यान से सुनना दस साल में कॉंग्रेस सरकार ने महराश को एक लाग इक्यानवे हजार करोड दिया था इसके सामने दस साल में नरेंदर मोधी जी ने और 2,90,000 करोड सड़क रेलवे और बुले ट्रेन और एरपोर्ट के लिए देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है। अभी अभी मैं उद्धव ठाकरे को देख रहा हूँ, वो कह रहे हैं मेरी पार्टी तोड़ डाली भाजपावालों है। सरत पवार जी भी कहते हैं मेरी पार्टी तोड़ डाली, मैं आज पस्ता करने हाए हूं महाराश की जनता के सामने, हमने न सीव से ना तोड़ी है, ना एन सीपी तोड़ी, उद्धव के पुत्र मोंने सीव से ना तोड़ी, और पवार साब के पुत्री मोंने एन सीपी और आज देखिये साब यहां के ही नेता महराश्ट कॉंग्रेस के अध्यक्स बने कॉंग्रेस का क्या हाल हुआ आधी सीवसेना और आधी NCP ने पूरी कॉंग्रेस को आधी करने का काम कर दिया अब मुझे बताओ बंडारावालो यह तीन आधी पार्टिया महराश्ट का भला कर सकती है क्या जरा जोर से बोलो कर सकती है महराश्ट का भला केवल और केवल भाजपास सीवसेना और NCP के साथ नरेंद्र मोदी जी कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता भाई और बेनो यह देश का चुनाव है मोदी जी ने समग रवीश्व के अंदर देश को आगे बढ़ाने का काम किया है अभी अभी G20 की मिटिंग हुई दुनिया भर के राश्ट्राद्येक्स महात्मा घांदी की समादी के सामने नत्मस्तक हुए और इतने खराब माहोल में भी दिल्ली डेकलेरेशन करा कर हमारे कुट नितिक विजय को नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया में इसका परचम भैलाने का काम किया है भाई और बेनो नरेंद्र मोदी जी ने कहा है ए दस साल मोदी जी का कॉंग्रेस ने बनाया हुआ घड़ा भरने में गया है अगले पांथ साल में महान भारत की रचना करने का काम अगले पांथ साल में शुरू होने वाला है और मोदी जी ने देश के सामने एक संकल्प रखा है कि 2047 में 2047 में हम महान भारत की रचना करेंगे भाई और बेनों हमने अभी अभी गोष्णा पत्र गोषित किया है हमारे संकल्प पत्र में कहा है कि अब देश में पूरे देश में भाजपा सरकार आने के बाद मोदी जी के प्रदान मंत्री बनने के बाद पूरे देश में समान नागरिक सहिता UCC को लागू किया जाएगा हमने कहा है पूरे देश में विधान सभा और लोग सभा के इलेक्षन एक साथ किये जाएंगे बार बार इलेक्षन नहीं किया जाएगा हर बुजोर्ग जो सत्तर साल से ज्यादा आयूका है उसका पांच लाग तक का सारा इलाज का खर्चा इरिस्पेक्टी ओप इंकम नरेंद्र मोधी सरकार उठाएगी नए तीन करोड गरीबों के घर बनाएंगे जुग्गी जोपडी को रहने वालों को प्रायोर्टी देंगे पाइप से गैस हर घर पहुचाने का कारेक्रम सुरू होगा और पी-म सुर्यगर से गरिब के घर की बिजली का बिल जीरो करने का काम एप भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेगी मोधी जी ने एक करोड लगपती दिदी बनाया है और हमने लक्स रखा है तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाये तीन करोड लगपती दिदी बनाने का काम एप भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेगी पेपर लिग के लिए कठोर कानून लाकर पारदर्सी नौकरी की व्यावस्ता करेंगे इंफ्रास्ट्रक्टर, इन्वेस्टमेंट, मैनिफेक्टरिंग, हाई वेल्यू सर्विसिस, स्टार्ट अप, टूरिजम और स्पॉर्ट्स के खेत्र में लाखों मौके युवाओं के लिए बनाएंगे और 2036 का ओलंपीक बारत में होगा, वो भी हम स्वी निश्चीत करेंगे भाईों और बैनों, एक और राहुल बाबा है, उनके नेत्रुत में परिवारवादी पाटियों का घजोड है, जो अपने बेटे, बेटी, भतीजे, भतीजियों को प्रधान मंत्री, मुख्य मंत्री बनाना चाहते है और दूसरी और घरीप के घर में पैदा हुआ, नरेंद्र मोदी नाम का एविक्ती, जिसने 23 साल से एक भी चुटी लिये बगर देश की सेवा करने का काम किया है एक और 12 लाग करोर के घपले घोटाले करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है, और दूसरी और जिस पर 23 साल से मुख्य मंत्री और प्रधान मंत्री रहने के बाहुजोद, पांच पैसे का आरोप नलगा, ऐसा प्रामानिक नरेंद्र मोदी है एक और देश की सुरक्सा को अपनी वाट बेंक के लिए ताक पर रखने वाला एक गमंड्या गठवंदन है, और दूसरी और सेना के जवानों को वन रैंक वन पैंचन देकर आतंकवाद को समाप्त करने वाली नरेंद्र मोदी सरकार है आपको फैसला करना है, मेंडे जी को दिया हुआ आपका वोट, नरेंद्र मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाएगा, मेंडे जी को दिया हुआ आपका वोट, भारत को सुरक्सित बनाएगा, मेंडे जी को दिया हुआ आपका कमल के निसान पर वोट, भारत के अर्थ तंत्र क को दुनिया में तीसरे नंबर का अर्थ तंत्र बनाएगा भाई और बैनों मैं अपील करने आया हूं आप सभी को हमारे आगया यह मेंडे जी हमारे नेता मेंडे जी को यहीं का आपका ही नेता है इसको प्रचंड बहुमत से जिताईए और नरेंद्र मोदी जी का हाथ करिए मुझे बताओ कमल के निसान पर बटन दबाएंगे अरे सुना है नहीं पढ़ता भाई जोर से बोलो दबाएंगे चार सो पार कराएंगे मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाएंगे मेंडे जी को जिताएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी बिंचे और बोलिए जै श्रिडाम जै जै श्रिडाम बारत मता की बारत मता की वंडे जै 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 सिवाजी जै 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 भवानी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद बोट